Hello guys, welcome to Unacademy. मैं हूं अनिकेत अग्रवाल एंड इस सीरीज़ में हम करते हैं डेली Current Affairs. तो जो भी इंपॉर्टेंट Current Affairs होते हैं हमारे प्रीलिम्स के रिलेटेड या GS 1 2 3 4 से रिलेटेड, उन सभी को हम इसमें डिटेल में डिस्कस करते हैं। एंड उससे रिलेटेड मैं आपको हमेशा कहता हूं कि वीडियो के एंड में आप उसको खुद से समराइज़ करो, उसका 100 से 150 वर्ड्स के अंदर अपने नोट्स बनाओ या आंसर राइटिंग की तरह लिखो एंड आप उसको मुझे सेंड भी कर सकते हो फॉर इवैल्यूएशन या नीचे कमेंट सेक्शन में लिख सकते हो। इस सीरीज़ के अंदर हम कॉम्प्रिहेंसिवली कवर करते हैं बहुत सारी अलग अलग चीज़ें। तो हम न्यूज़पेपर्स को कवर करते हैं, योजना, पीआईबी, कुरुक्षेत्र, तो कहीं से भी जो इंपॉर्टेंट Current Affair आता है, ईपीडब्ल्यू से आता है एंड सो ऑन, उन सभी चीज़ों को हम यहाँ पे कवर करते हैं। मैं आप लोगों से रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आपको मेरे ये वीडियोज़ अच्छे लगते हैं, मेरा कंटेंट अच्छा लगता है एंड आप मुझसे पर्सनल गाइडेंस चाहते हैं तो आप Unacademy का प्लस सब्सक्रिप्शन ज़रूर खरीदिए। आप इसे एक महीने के लिए खरीद सकते हैं, तीन महीने के लिए ले सकते हैं, सिक्स मंथ्स ले सकते हैं और ट्वेल्व और ट्वेंटी फोर मंथ्स का भी ले सकते हो। एंड जब भी आप सब्सक्रिप्शन को लो तो आप मेरा कोड यूज़ करो जो कि है ए एन आई सेवन। इससे क्या होगा, आपको टेन परसेंट एडिशनल डिस्काउंट मिलेगा एंड मेरा भी कुछ हेल्प हो जाएगा। So if you want to support me तो आपको ये सब्सक्रिप्शन मेरे डिस्काउंट कोड से लेना चाहिए। इसके बहुत सारे बेनिफिट्स हैं जो हम वीडियो के एंड में डिस्कस करेंगे। सो गाइज, आपको पता है कि चाइना को लेकर के काफ़ी ज़्यादा anti-China protest, boycott China वाले प्रोटेस्ट चल रहे हैं। गलवान वैली के अंदर जो चाइना ने हरकतें की उसके कारण से, तो वो प्रोटेस्ट ना केवल इंडिया में चल रहे हैं बल्कि इंडियन डायस्पोरा जहाँ जहाँ रह रहा है, यानी कि इंडियन लोग जो जहाँ जहाँ रह रहे हैं वहाँ पे भी चल रहे हैं। तो London के अंदर Chinese Embassy के आउटसाइड भी Indians ने प्रोटेस्ट किया एंड बहुत ही अच्छी बात ये थी कि Pakistanis जो थे उन्होंने भी इंडिया की इसमें हेल्प की, रादर वो बढ़ चढ़ के आगे आए और उन्होंने Vande Mataram सॉन्ग भी गाया जो कि अदरवाइज इंडिया का सॉन्ग है। तो एक बहुत ही अच्छा एक पॉजिटिव वाइब्रेशंस वाली ये चीज़ थी, पॉजिटिविटी थी इसमें। इंडिया और पाकिस्तान के जो लिंक्स हैं, जो हिस्टोरिकल कॉन्टैक्ट है हमारा, हम एक ही लोग हैं जो किसी एक आप कह सकते हो स्कीम के तहत, अंग्रेज़ों की एक स्कीम के तहत अलग अलग हो गए, तो वो एक बहुत ही अच्छा कनेक्शन यहाँ पे हमें देखने को मिलता है। ये अपने आप में बहुत ही एक रेयर चीज़ थी कि पाकिस्तानी यूथ जो है वो इंडिया का नेशनल सॉन्ग गा रहा है। But Sunday a quite few of them joining hundreds of Indians literally hand in hand and protested again organized outside the Chinese embassy in London. तो Chinese Embassy के बाहर जाके उन्होंने प्रोटेस्ट भी करवाया। इसके अंदर आपको पाकिस्तान की ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट भी देखने को मिलेंगे जिन्होंने इस चीज़ को किया। Today was the first, also the first time that in my life I sang Vande Mataram. तो Aajakia जो थे ये पाकिस्तानी यूथ हैं एक, और ये ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट भी हैं, इन्होंने भी कहा कि मैंने पहली बार Vande Mataram गाया। तो काफ़ी सारे लोग Indians को यहाँ पे ज्वाइन किया, बहुत ही अच्छा एक फीलिंग, बहुत ही अच्छा एक माहौल यहाँ पे बनने को देखने को मिला। इसके अलावा अगर हम देखें तो ना केवल पाकिस्तान, पीओके से कुछ लोग, पाकिस्तान ऑक्यूपाइड कश्मीर से भी कुछ लोग थे, और इसके अलावा ईरान से भी कुछ लोग ऐसे थे जो कि Indians को सपोर्ट कर रहे थे इस प्रोटेस्ट के अंदर। तो हम कह सकते हैं ओवरऑल एक इंडिया की जो सॉफ्ट पावर है या इंडिया की जो एक वैल्यू है वो काफ़ी ज़्यादा वर्चस्व में बड़ी है एज़ कंपेयर टू चाइना, क्योंकि अदरवाइज चाइना इतना ज़्यादा इन्वेस्ट करता है पाकिस्तान में, तो चाइना का जो यूथ है कहीं ना कहीं उसको एक सॉफ्ट कॉर्नर होना चाहिए था चाइना की तरफ, बट ऐसा नहीं रहा।
एक और पर्सन की यहाँ पे स्टेटमेंट हमें बताई गई, I have travelled all the way from Glasgow for this protest. तो मैं ग्लासगो से आया हूँ इस प्रोटेस्ट को ज्वाइन करने के लिए। ओरिजिनली मैं पीओके में रहता हूँ, एक इंडियन हूँ जो पाकिस्तान के ऑक्यूपेशन में ज़बरदस्ती रह रहा है और चाइना हमारी टेरिटरी में यानी कि गिलगित बाल्टिस्तान के एरिया के अंदर बहुत ज़्यादा नुकसान कर रहा है। सी पैक बना रहा है चाइना पाकिस्तान इकोनॉमिक कॉरिडोर, जिसके अंदर पाकिस्तान गवर्नमेंट जो है चाइना का साथ दे रही है और लोकल लोगों को मजदूरों की तरह ट्रीट किया जा रहा है, बहुत बुरी तरह से ट्रीट किया जा रहा है। हमारे जो नेचुरल ब्यूटी है और जो सारी चीज़ें हैं उनको काफ़ी ज़्यादा ख़त्म किया जा रहा है। इनका नाम मिर्ज़ा था और ये क्वाइट वोकल रहे हैं ऑपरेशन और इनजस्टिस जो पीओके में लोगों के साथ हो रही है by Pakistani authorities and Pakistani authorities के साथ चाइनीज़ अथॉरिटीज़ भी, क्योंकि उन्हें पाकिस्तान की शय मिली हुई है। इसके अलावा इंडियन डायस्पोरा ना केवल London में एक्टिव है बल्कि यूएसए, कनाडा और अदर पार्ट्स ऑफ वर्ल्ड में भी एक्टिव है। तो हमें हर जगह यहाँ पे देखने को मिलता है जहाँ जहाँ इंडियन डायस्पोरा काफ़ी अच्छी मात्रा में उपलब्ध है, प्राप्त है और डोमिनेंस भी है हमारी, तो वहाँ पे सभी जगह हमने Chinese Embassy के कार के बाहर इस तरह के प्रोटेस्ट किए हैं, पोस्टर्स लगाए हैं एंड सो ऑन। एंड सारे प्रोटेस्ट जो है उसको हमने पीसफुल रखा है क्योंकि हमारा अहिंसा जो है वो मेन चीज़ है किसी भी तरह से, तो हम रियलाइज़ कराना चाहते हैं सामने वाले को कि तेरी गलती क्या है। London में इसके अलावा फ्री तिब्बत के भी नारे लगे, फ्री हांगकांग के भी नारे लगे, क्योंकि हमने देखा हांगकांग भी एक ऑटोनॉमस रीजन है, तिब्बत को तो पूरा ऑक्यूपाई किया हुआ है। एंड अगर ये दलाई लामा जो भी प्रेजेंट दलाई लामा है वो मर गए तो कहीं ना कहीं हो सकता है ये जो तिब्बत की फ्रीडम मूवमेंट है ये भी इनके साथ चली जाए। तो तिब्बत को भी फ्री कराना है, हांगकांग को भी फ्री कराना है। हांगकांग के अंदर भी डोमिनेंस करने की कोशिश कर रहा है चाइना, वो हमने देखा था, उनकी ऑटोनॉमी को ख़त्म करने की कोशिश कर रहा है। इसके अलावा जो यूघुर्स वाला एरिया है जो कि आपका टर्किश एंसेस्ट्री के, टर्किश ये प्रेजेंट डे टर्की वाला नहीं है, जो सेंट्रल एशिया वाला टर्की है, क्योंकि टर्की का हमने डिटेल में भी पढ़ा हुआ है हमने टर्की को, आपको याद होगा जिन लोगों ने पुरानी वीडियोस देखी हैं, तो टर्की यहाँ पे कहीं पड़ता है, ये आपका इस्तानबुल यहाँ पे कहीं पड़ता है, और ये आपका एशिया और ये आपका यूरोप के अंदर ऐसे आ जाता है। लेकिन उसके बाद यहाँ पे आपका ईरान वगैरह आ जाएगा, इराक ईरान आ जाएगा, उसके बाद आपका इंडिया पाकिस्तान वाला एरिया आ जाएगा। एंड यहाँ पे कहीं सेंट्रल एशिया के अंदर आ जाता है मेन एरिया जहाँ पे टर्किक लोग होते थे। तो यहाँ पे आपका अजरबैजान है, तुर्कमेनिस्तान है, ये सब एरियाज आपको यहाँ पे देखने को मिलते हैं। तो तैमूर वगैरह भी सारे टर्किक एंसेस्ट्री के लोग थे। तो यहाँ पे जो लोग रहते थे इनकी सबकी भाषा टर्की भाषा है, तो यही भाषा अब यहाँ पे बोली जाती है। इसका ओरिजिनल नाम एनाटोलिया था, ये रोमन एम्पायर का हिस्सा था। बाद में रोमन एम्पायर जब ईस्ट और वेस्ट में स्प्लिट हो गया तो ये ईस्टर्न रोमन एम्पायर का हिस्सा बन गया, ईस्टर्न रोमन एम्पायर। और यहाँ पे जो बड़े बड़े सारे के सारे बिल्डिंग्स हैं जो आज मॉस्क वगैरह हैं वो भी सारे के सारे ओरिजिनली क्रिश्चियन बिल्डिंग्स होती थी। तो इसको बाद में जब मुस्लिम्स ने ऑक्यूपाई कर लिया, फिर ये ऑटोमन साम्राज्य के अंदर आ गया और इसका प्रेजेंट डे नाम टर्की हो गया। तो अब यहाँ पे जो लोग रहते थे इसके अंदर जो एक बहुत बड़ा एरिया है वो है उगुर्स वाला एरिया, और ये उगुर्स वाला जो एरिया है ये चाइना के कब्जे में आता है और चाइना यहाँ पे बेसिकली इन लोगों को रूल कर रहा है। और ये जो मुस्लिम्स हैं इनको बहुत ज़्यादा तंग किया जाता है, इनको अपने राइट्स का इस्तेमाल नहीं किया जाता है एंड सो ऑन। तो ये सब चीज़ें भी यहाँ पे आती है। तो कहीं ना कहीं इनको भी आज़ाद करने की बात की जा रही है, तिब्बत को आज़ाद करने की बात की जा रही है और हांगकांग को आज़ाद करने की बात की जा रही है। यहाँ पे आप मैप में भी देख सकते हो ये जिनजियांग प्रोविंस है और यहाँ पे आपके ज़्यादातर ये उगुर्स वाले जो लोग हैं वो रहते हैं।
और ये आप देख सकते हो आसपास किर्गिस्तान है, तजाकिस्तान है, ये सारे के सारे मुस्लिम नेशंस हैं और यहाँ पे जो लोग हैं वो भी मुस्लिम रिलीजन फॉलो करते हैं। When the US sanctioning Chinese government and its officials for the connection with serious human rights abuses in the ethnic Uyghur Muslim minorities in Xinjiang, the world condemning China's brutal sweeping crackdown against Hong Kong people, Indian boycotting Chinese products and people liberation of army intruding in the Indian territory and killing Indian soldiers in Ladakh, Galwan Valley, countries from Japan till Australia up against the dragon. तो सारे के सारा जो वर्ल्ड है ड्रैगन के अगेंस्ट हो गया, मतलब कि चाइना के अगेंस्ट हो गया है, क्योंकि आपको पता होगा कि वर्ल्ड पॉलिटिक्स में हम ड्रैगन को चाइना बोलते हैं या चाइना को ड्रैगन बोलते हैं एंड इंडिया को हम एलिफेंट बोलते हैं। सो, जब हम इकोनॉमी की भी बात करते हैं तो हम इस तरह से लिख सकते हैं opening of the dragon's mouth, कि ड्रैगन ने अपना माउथ खोल लिया। तो आप ड्रैगन को इमेजिन करो तो क्रोकोडाइल की तरह बहुत बड़ा सा माउथ खोलेगा अपना, तो इस तरह का मतलब है कि चाइना की इकोनॉमी एकदम से ऐसे राइज, शार्प राइज हो रही है। एंड एलिफेंट स्लो चलता है, स्लो होती है इसकी स्पीड, तो ये स्लो एंड स्टेडी चल रहा है। The noose is gradually tightening and around the authoritarian regime. तो चाइना को काफ़ी सारा वर्ल्ड जो है कंडेम कर रहा है, चाहे ऑस्ट्रेलिया हो, जापान हो या यूएसए हो या और भी कोई डेवलप्ड कंट्री हो, कोई भी इस वक्त चाइना के साथ नहीं खड़ा है, ये हमें बताया जा रहा है। एंड अगर पाकिस्तान के भी लोगों का हमें सपोर्ट मिलता है, जो कि चाइना का इस वक्त सबसे बड़ा फ्रेंड है, तो काफ़ी ज़्यादा हम कह सकते हैं कि पीपल टू पीपल कॉन्टैक्ट हमारा Pakistanis के साथ बढ़ेगा। चाहे गवर्नमेंट कुछ भी करती रहे पर लोग तो सेम ही हैं, तो आप भी सेम हैं, पाकिस्तानी भी सेम है, तो कहीं ना कहीं वो कनेक्शन जो दिल का सोल का कनेक्शन है वो कहीं ना कहीं यहाँ पे मैच करता रहेगा। So with this we have completed this topic. I hope आपको टॉपिक अच्छा लगा होगा एंड पॉजिटिविटी मिली होगी इसमें इंडिया और पाकिस्तान के रिलेशंस के अंदर। एंड इंडिया पाकिस्तान रिलेशन के ऊपर भी कोई क्वेश्चन आता है तो आप इस चीज़ को यहाँ पे एज एन एग्जाम्पल लिख सकते हो कि पीपल टू पीपल कॉन्टैक्ट कितना नेसेसरी है हम दो नेशंस को, दो लोगों को जोड़ने के लिए जिनको एक ब्रिटिशर्स की पॉलिसीज़ के कारण या कुछ लोगों की पॉलिटिकल एम्बिशन के कारण अलग कर दिया गया था। तो देखिए, सबसे पहली जो चीज़ है वो है कि आप अपने फेवरेट टीचर से सीख सकते हैं। तो इसके अंदर कोई टीचर्स के ऊपर बंदिश नहीं है। बहुत बार ऐसा होता है कि आप ऑफलाइन कोचिंग में जाते हैं और आपको वहाँ पे पॉलिटी पढ़ाने वाले सर जो हैं वो अच्छे लगते हैं और उनका पॉलिटी आपको समझ में भी आता है, लेकिन हो सकता है इकोनॉमिक्स या हिस्ट्री या कोई और सब्जेक्ट है जो आपको नहीं समझ में आता या आप उन टीचर से नहीं समझना चाहते, किसी और टीचर से पढ़ना चाहते हैं, तो उस केस में आपको एक्स्ट्रा खर्चा करना पड़ता है, कहीं और जाना पड़ता है। लेकिन Unacademy प्लस में ऐसा नहीं है, आपको जिस भी टीचर से जो सब्जेक्ट समझ में आता है आप उससे वो पढ़ सकते हैं। तो आपने ए सब ए टीचर से सपोज कीजिए पॉलिटी पढ़ा, आपको अच्छा लगा, लेकिन ए टीचर का ज्योग्राफी आपको अच्छा नहीं लगा, तो आप किसी और बी टीचर के पास जाकर भी उस सब्जेक्ट को पढ़ सकते हैं और उसमें कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है कि आप कितनी मर्जी बार टीचर्स को स्विच कर सकते हैं। अपने हिसाब से जो आपको बेस्ट कॉम्बिनेशन ऑफ टीचर्स लगता है आप उनके जो लेक्चर्स हैं वो देख सकते हैं और अपना सिलेबस घर बैठे बैठे आराम से पूरा कर सकते हैं।
सेकंड, यहाँ पे आपको डेडिकेटेड डाउट क्लियरिंग सेशंस मिलते हैं, तो यानी कि आपके सारे डाउट्स जो हैं वो टू द पॉइंट बिल्कुल साथ के साथ ही निपटारा कर दिया जाता है, तो निप इन द बड हो जाता है, ताकि कोई भी डाउट ऐसा ना हो जो लिंगर ऑन करता रहे और बाद में आपको प्रॉब्लम क्रिएट करे, रिवीजन के टाइम पे आपको प्रॉब्लम आए, तो आपके सारे डाउट्स को स्पेसिफिक सेशंस के अंदर कम्प्लीटली कवर कर दिया जाता है। अगेन, जो बहुत बार आपकी ऑफलाइन क्लासेस हैं उसमें ऐसा नहीं हो पाता क्योंकि बच्चे बहुत ज़्यादा होते हैं, लेकिन यहाँ पे ऐसा कुछ नहीं है। यहाँ पे आपका क्लियरिंग डाउट सेशन चलता रहेगा, आपके डाउट्स जो हैं वो क्लियर होते रहेंगे। उसके बाद आपको एक ही सब्सक्रिप्शन के अंदर मल्टीपल जो कोर्सेज हैं वो मिल जाते हैं और आपको अनलिमिटेड एक्सेस मिल जाता है पूरी Unacademy लाइब्रेरी का। तो सपोज़ कीजिए आप पीसीएस की भी तैयारी कर रहे हैं एंड ias की भी तैयारी कर रहे हैं। अब ias के बीच में आपके यूपी पीसीएस का एग्जाम निकल आता है, तो उस टाइम पे आपको यूपी पीसीएस के लिए कोई स्पेसिफिक कोर्सेज देखने हैं, स्पेसिफिक लेक्चर्स देखने हैं, तो आप वो भी इसी सब्सक्रिप्शन के अंदर देख सकते हैं। तो एक ही सब्सक्रिप्शन आपको अलग अलग एग्जाम्स की तैयारी बेसिकली करा रही है, तो एक ही सब्सक्रिप्शन से आपको बहुत कुछ मिल जाता है। तो अगेन, अगर आप अच्छे से इसका फ़ायदा उठाएं तो आप मल्टीपल एग्जाम्स भी क्रैक कर सकते हैं और जो आपकी बेस्ट जो आपको जॉब लगती है आप उसको रख सकते हैं। तो एक ही सब्सक्रिप्शन में आपको बिना डबल पैसे खर्च किए आपकी अच्छे से सारी तैयारी हो जाती है। एंड अगेन घर बैठे बैठे, क्योंकि घर बैठे बैठे एक बहुत बड़ा कंफर्ट है और आपके बहुत सारे पैसे बचते हैं, क्योंकि आप देखिए अगर आप ऑफलाइन कोचिंग में जाते हैं तो आपका एक तो आने जाने का खर्चा लगता है उसमें, उसके बाद कई बार पार्किंग फ़ीस लगती है, उसके बाद अगर आप किसी दूर अपने आप गांव में रहते हैं या आपके शहर के आसपास कोई कोचिंग नहीं है तो आपको जाके रहना पड़ता है, उसमें आपका मंथली एक्सपेंडिचर बहुत बढ़ जाता है, आपका खाने का, रहने का और अन्य चीज़ों का खर्चा बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, तो वो सारे के सारे आपके खर्चे इसमें दूर हो जाते हैं। उसके बाद यहाँ पे रियल टाइम इंटरेक्शन है टीचर्स के साथ, तो ऐसा नहीं है कि वीडियोस चल रही हैं तो आप टीचर से बातचीत नहीं कर सकते या उनसे जुड़ नहीं सकते, बल्कि यहाँ पे आपका जो कनेक्ट है वो अच्छे से होता है। आप लाइव चैट के अंदर क्वेश्चंस पूछ सकते हैं, टीचर साथ के साथ आपको एक्सप्लेन कर सकते हैं। उसके बाद आप पर्सनलाइज डाउट सेशंस ले सकते हैं जिसके अंदर आप टीचर से बात कर सकते हैं। तो टीचर्स के साथ आपका इंटरेक्शन जो है वो पूरा अच्छे से रहेगा, जैसे कि आपका ऑफलाइन क्लासेस में रहता है। तो आप इस चीज़ को तो बिल्कुल मन से निकाल दीजिए कि टीचर्स के साथ इंटरेक्शन नहीं हो पा रहा या डाउट्स जो है वो बच जा रहे हैं, डाउट्स क्लियर नहीं हो पा रहे। इसके अलावा आपको यहाँ पे अनलिमिटेड टेस्ट सीरीज मिलेगी। तो एग्जाम से पहले सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है कि आपने कितने टेस्ट किए, क्योंकि जितने टेस्ट किए और स्पेशली जो हम टेस्ट में गलत करते हैं चीज़ें वो हमें ज़रूर याद रह जाती हैं। तो इसलिए टेस्ट के अंदर की जो गलतियां हैं वो आपकी बार बार रिवाइज होंगी। तो आपको अलग से टेस्ट सीरीज़ के लिए कोई पेमेंट नहीं करना, इसके अंदर आपके अनलिमिटेड टेस्ट सीरीज़ रहेंगी जिसको आप ज्वाइन कर सकते हो। इसके अलावा हर क्लास के आपको पीडीएफ नोट्स मिलेंगे एंड पीडीएफ भी आपको दोनों तरह से मिलेंगे, एनोटेटेड और बिना एनोटेटेड। तो अगर प्लेन सपोज कीजिए आपने कोई एमसीक्यू का कोर्स लगाया और उसके अंदर आपने प्लेन पीडीएफ फाइल ले ली, तो आप बाद में उसको खुद से प्रैक्टिस कर सकते हो कि आपको कितने क्वेश्चंस याद हो गए। एंड बाद में आप उसे अनएनोटेड जो एनोटेटेड है जिसमें टीचर्स ने आपको आंसर्स और रीजंस वहाँ कराए हैं उसके साथ मैच करके देख सकते हो कि आपकी रीजनिंग कितनी करेक्ट थी। तो इस तरीके से आपकी एमसीक्यूज़ की प्रैक्टिस बहुत अच्छी हो जाती है। प्लस आपको जो थ्योरेटिकल चैप्टर्स हैं उनके भी हर एक चैप्टर के हर एक वीडियो के पीडीएफ नोट्स दिए जाते हैं।
इसके अलावा आपका फुल सिलेबस कवरेज होता है। बहुत बार बच्चे ऐसे भी होते हैं जो कहते हैं कि हमारा जो सिलेबस है वो अधूरा रह गया, सर ने एन नहीं कराई या कुछ नहीं कराया, कुछ ना कुछ किसी ना किसी कोचिंग पे कुछ रह जाता है। तो बहुत सारी कोचिंग्स जो है वो कंप्लीट भी करा देती हैं, लेकिन कुछ बच्चों का रह जाता है। लेकिन Unacademy पे आपको पूरा पाठ्यक्रम कराया जाएगा, पूरा सिलेबस आपका कवर किया जाएगा। एंड इसके अंदर एक और एडवांटेज है, वो ये है कि अगर आपको लगता है किसी टीचर ने कोई टॉपिक मिस कर दिया या कोई टॉपिक आपको ठीक से समझ नहीं आया तो आप वो स्विच करके दूसरे टीचर का सेम टॉपिक सर्च कर सकते हो, देख सकते हो। उसके अंदर भी आपको कोई रोक नहीं है, कोई आपके एक्स्ट्रा चार्जेस नहीं है। एंड लास्टली आप सभी वीडियोस को डाउनलोड कर सकते हो और ऑफलाइन भी देख सकते हो। ये अगेन बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, स्पेशली उन लोगों के लिए जो कि किसी रिमोट एरिया में रहते हैं या फिर किसी भी रीज़न से वहाँ पे इंटरनेट की रिसेप्शन अच्छी नहीं आती। जैसे सपोज करो अभी साइक्लोन वगैरह आ गया था तो इंटरनेट रिसेप्शन जो थी बहुत सारे एरियाज़ में इंडिया में, वो कोस्टल एरियाज़ की तरफ वो काफ़ी ज़्यादा डाउन हो गई थी। उस केस में अगर आपने सब कुछ डाउनलोड करके रखा हुआ है तो आपका सिलेबस, आपकी पढ़ाई नहीं रुकती और आप साथ के साथ उन चीज़ों को रिवाइज़ कर सकते हो, उन चीज़ों को देख सकते हो और आपका जो पढ़ाई का नुकसान है वो कहीं ना कहीं अवॉइड हो जाता है। प्लस आपका डाटा भी बचता है। तो अगेन क्योंकि आप बार बार अगर चलाओगे तो आपका डाटा यूज़ होगा, तो उस केस के अंदर आप एक बार ऑफलाइन सेव करके रख लोगे तो उसे जितनी मर्जी बात आप रिपीट पे चला सकते हो और ऑफलाइन सारी की सारी वीडियोज़ को देख सकते हो। तो ये अगेन एक बहुत बड़ा एडवांटेज होता है। तो ये कुछ एडवांटेजेस मैंने बताया आपको क्यों ज्वाइन करना चाहिए Unacademy प्लस। अगर आपको लगता है कि Unacademy प्लस का सब्सक्रिप्शन अच्छा है, आप हमारी वीडियोस देखते हो, हमारी क्वालिटी देखते हो, तो आप ज्वाइन करेंगे तो आपको टेन परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा यूजिंग द कोड A N I seven. तो इस कोड से आपको टेन परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा, तो आपका जो नेट अमाउंट है वो काफ़ी कम आ जाता है। और मैंने आपको शुरू में भी जैसा बताया था, अगर आप दो साल का सब्सक्रिप्शन इकट्ठे ले लेते हो तो आपको सेवेंटी फाइव परसेंट तक डिस्काउंट मिल रहा है और प्लस टेन परसेंट एक्स्ट्रा डिस्काउंट भी मिल रहा है यूजिंग द कोड A N I seven. तो अगेन ये बहुत अच्छी डील है अगर आप किसी भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो। सो आई होप आपको वीडियो अच्छा लगा होगा, इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। Thank you for watching this video and have a nice day.